मित्रों जैसा कि आपने थमनेल में पड़ा है, कि मेरे जितने भी मित्र हैं, जिशने वक्सिमेटर का फारम भरा हुआ है, या फिर वो सहाईक लेवल पर जाना चाहते हैं, या वेक्सिनेटर बनना चाहते हैं, मेरी बातों को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या बोलना किजिएगा, लेकिन आपसे एक रिक्वेश्ट है कि मेरे चैनल पर नए है तो सस्प्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस किजिएगा, अगर मेरी बात अच्छी लगे तो, चले स्टार्ट करते हैं, आपके अंदर एक भूक है, एक ऐसी भूक है ना, कि अपने जीवन में कुछ बनना है, कुछ करना है, माबापने हमें पढ़ाया है, लिखाया है, लेकिन हम उसका उप्योग नहीं कर रहे हैं, हम डरते हैं, हम सोचते हैं, कि मैं जो कर रहा हूँ, वो मैं उसके लिए बना ही नहीं हूँ, या फिर मैं जो करना चाहता हूँ, वो मैं कर नहीं सक हमारे सामने परिस्टितियां आ जाती हैं, मजबूरियां आ जाती हैं, हम डर जाते हैं, हम जान बुछ करके वो कदम उठाने से डरते हैं, कि कहीं मैं फेल हो गया तो, क्या होगा, एक बात बलों आपको, ये जितनी भी हमारी सोच आती है ना, हमारे माइंड में, ये सब करेंगे ही नहीं, हम कुछ करेंगे ही नहीं, ये सोच आना जायज है, लेकिन मेरे मित्र मैं आपको पताना जाता हूं कि सिर्फ सोचते रहने से न कुछ नहीं होने वाला, उसके लिए आपको एक्षण लेना ही पड़ेगा, एक्षा लेना ही पड़ेगा, तो मेरे बात अगर समझ में आ रही है तो वीडियो को एक लाइक जोड़ कीजिएगा और हाँ आज इसी वक्त अपने आप से एक कमेंटमेंट करो एक वादा करो कि मुझे कुछ करना है मुझे कुछ बनना है अरे ये छोटा लेवल या बड़ा लेवल इनसान नहीं तो बनाया है ना इनसान नहीं बनाया है अगर आपके अंदर भोक है कुछ करने की एक जजबा है एक जुनूर है कोई नहीं रोक सकता है आपको किसी में इतना दम नहीं है कि वो आपको रोक सके सिवाए एक इनसान है जो आपको रोकेगा जानते हैं कौन सिर्फ आप सिर्फ आप अपने आपको रोकोगे बाकि इस दुनिया में किसी में इतना दम नहीं एक को आपको रोकेगा मेरी बात यदि समझ में आई है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी सस्क्राइब करो ये जो रेट कलर का बटन दिख रहा है ना नीचे इसको आप सस्क्राइब करो और घंटी का निसान दबा के आप सेलेक्ट हो जाओ क्योंकि वेक्सिनेटर मैं भी हूँ वेक्सिनेटर आप भी हो अरे नोकरी मिले या ना मिले